Story name is Meri Chaahat and this story is begin from chapter 1 to 10। तो चलिए शुरू करते हैं। ये कहानी है लखनऊ, उत्तर प्रदेश की राजधानी और हमारी शान लखनऊ, नवाबों के शहर, जिसे पहले गोल्डन सिटी और शिराज ए हिंद के रूप में जाना जाता है। यहाँ के नीलकंठ स्वीट्स का फेमस घेवर हो या फिर 56 भोग का गोल्ड मेवा बाइट या फिर राम आसरे की मलाई गिलोरी या फिर परंपरा की रसमलाई हो, ऐसे पता नहीं और भी कितने स्वाद के जायकों ने न सिर्फ भारत में बल्कि विदेशों तक में अपने बेहतरीन स्वाद से लोगों को दीवाना बनाया है। गोमती नगर फेमस इलाका अग्निवंशी निवास। अग्निवंशी निवास बहुत धूमधाम से सजाया गया था, उसे दुल्हन की तरह सजाया गया था। अग्निवंशी निवास वहां का सबसे बड़ा निवास था और फेमस भी। अग्निवंशी निवास में बहुत चहल पहल थी, ऐसा लग रहा था जैसे वहां पर बहुत बड़ा जश्न हो। रात के वक्त अग्निवंशी निवास और ज्यादा चमचमा रहा था। अग्निवंशी निवास के अंदर बीचों बीच मंडप सजा था। पंडित ने कहा, वधू को लाया जाए। पंडित तीसरी बार बोल चुका था। वही मंडप की जलती हुई अग्नि को एक आदमी बस बिना एक्सप्रेशन के घूरे जा रहा था। वह आदमी कोई और नहीं, अग्नि निवास का वारिस एल्विश अग्निवंशी था। लखनऊ का जाना माना आदमी, उसकी पहुंच बाहर की कंट्री इसमें भी है। वह अपने आप में एक मिस्ट्री था। एल्विस की दादी सुमित्रा अब भड़क गई थी। उन्होंने गुस्से से शीतल की तरफ देखते हुए कहा, शीतल तुम्हारी होने वाली बहू कहाँ है? शीतल अपने सास की तरफ देखा और बोली, मैं बस अभी देख कर आती हूँ। वही दुल्हन के कमरे में एक लड़की मिरर के सामने खड़ी थी। उसने शादी का जोड़ा पहन रखा था, लेकिन उसके चेहरे पर डर और नर्वस दिखाई दे रही थी, जो अक्सर एक लड़की, क्या आपने शादी वाले दिन यही हाल होता है? उस लड़की ने खुद को मिरर में देखा और बोली, मेरे पैर क्यों कहाँ पर है? उस लड़की का दिल घबराहट की वजह से जोर जोर से धड़क रहा था। तभी उसके दोस्त ने उसे घूरते हुए कहा, कहर रघुवंशी, अगर तू अब 2 मिनट के अंदर नीचे नहीं गई तो जीजू किसी और से शादी कर लेंगे। कहर ने गुदगुदाते हुए कहा, मुझे डर लग रहा है, आज पहली बार उन्हें देखूंगी। कहर की दोस्त शिवांगी ने उसे छेदते हुए कहा, जीजू से मिलने के लिए इतनी बेताबी? कहर ने थोड़ा शर्माते हुए कहा, आज पहली बार उन्हें देखूंगी, बचपन में देखा था लेकिन उसके बाद तो उनसे कोई कांटेक्ट ही नहीं रहा। कहर एक छोटे से मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती थी। उसके घर में उसके दादा दादी, मम्मा पापा और 2 भाई थे जो उससे छोटे थे। तभी कहर के कमरे में कोई दाखिल हुआ और बोली, कहर। कहर ने उस तरफ घूम के देखा तो वह कोई और नहीं, उसकी होने वाली सास शीतल थी। शीतल ने कहर को ऊपर से नीचे तक देखा और बोली, अगर तुम्हारा सजना सवरना हो गया हो तो नीचे चलो। कहर अपना सिर झुका लिया और बोली, जी मम्मी जी। शीतल ने कहर को अजीब नजरों से देखा और बोली, मैं तुम्हारी मम्मी जी नहीं हूँ। शीतल के बर्ताव से साफ पता चल रहा था कि उसे कहर बिल्कुल पसंद नहीं है। तभी रूम में कहर की मां अनन्या दाखिल हुई और वह कहर की तरफ आते हुए बोली, कहर चलो बेटा नीचे, सब तुम्हारा वेट कर रहे हैं। कहर की मां अनन्या उसे नीचे ले जाने लगे। शिवांगी भी कहर तो नीचे जाने में उसकी मां की मदद करने लगी। शीतल ने अजीब सा मुंह बना लिया और सिर झटकते हुए बोली, हो, और वह भी घमंड से नीचे जाने लगी। वही कहर ने नेट का घूंघट ले रखा था। कहर की नजरें झुकी हुई थी। कहर को मंडप में बैठा दिया गया। कहर ने अभी तक एल्विश को नहीं देखा था। वही हॉल में मौजूद सभी लोग एल्विश और कहर को ही देख रहे थे। अग्निवंशी निवास के सभी लोग वहां मौजूद थे और कहर की फैमिली वाले भी। पंडित विधि और विधान से एल्विश और कहर की शादी करा रहा था। कहर की मां ने आकर एल्विश और कहर का गठबंधन किया। पंडित ने एल्विश और कहर को फेरों के लिए खड़ा किया। कहर और एलिवेशन फेरे लिए। उसके बाद एल्विश ने कहर की मांग में सिंदूर भरा और फिर से मंगलसूत्र पहनाया दिया। थोड़ा सा सिंदूर कहर के नाक पर भी गिर गया था, लेकिन इस पर भी एल्विश के चेहरे पर कोई भाव नहीं थे। शादी संपन्न हो चुकी थी। अग्निवंशी निवास के कुछ लोग खुश थे तो कुछ नाखुश। रात के वक्त कहर बेड पर दुल्हन की नजाकत से बैठी हुई थी। उसने नेट का घूंघट ले रखा था। कहर का दिल जोर जोर से धड़क रहा था घबराहट की वजह से। तभी रूम का डोर ओपन हुआ और कोई अंदर दाखिल हुआ। कहर घबरा गई। कहर ने सिर नीचे झुका लिया। तभी कोई बेड पर आकर बैठ गया। किसी ने कहर का हाथ पकड़ लिया। कहर कांपने लगी। एल्विश ने कहर का घूंघट ऊपर किया और उसे देखने लगा। कहर की खूबसूरती कहर ढा रही थी। उसकी शर्म से झुकी बड़ी बड़ी आंखें, पलकों का फड़फड़ाना और होठों में हलचल। कहर पूरा चांद का टुकड़ा लग रही थी। वही एक पल के एल्विश उसे देखता ही रह गया। कहर ने अपनी पलकें उठाकर सामने देखा और देखती रह गई। एल्विश बहुत हैंडसम था, उसकी उम्मीद से भी ज्यादा। उसने शायद पूरी लखनऊ में इससे ज्यादा हैंडसम आदमी नहीं देखा था। उसकी गठीला बदन पर शेरवानी बहुत अच्छी लग रही थी। एलिवेश ने कहर की आंखों में देखा और बोला, तो तुम हो कहर रघुवंशी। कहर ने शर्म से अपनी पलकें झुका ली और धीरे से बोली, जी। एलिवेश कहर को देखते हुए कहा, जानती हो ना आज क्या है हमारी? एल्विश के ऐसे डायरेक्ट पूछने से कहर पानी पानी हो गई। कहर ने धीरे से कहा, एल्विश जी क्या हम आज के लिए। कहर अपनी बात पूरी करती उससे पहले ही एलिवेश ने कहर को बेड पर लेटा दिया।
कहर ने पलकें झुका ली। कुछ देर में कहर की चीख ने कमरे में शोर मचा दिया। कहर की आंखों में आंसू आ गए। कमर में सिसकियां गूंज रही थी। वही गहरी रात हो चली थी और कहर सो रही थी, लेकिन कुछ आवाजों से कहर की कच्ची नींद टूट गई। कहर के कानों में किसी के हंसने की आवाज गई। कहर ने अपनी आंखें धीरे से खोली। कहर धीरे से उठकर बैठ गई। कहर के कानों में हंसने की आवाज और तेज हो गई। कहर ने इधर उधर देखा, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि यह आवाज कहां से आ रही है। कहर ने खुद को ब्लैंकेट से कवर किया और धीरे से बेड से उठ गई। उसे चलने में थोड़ा अनकंफर्टेबल फील हुआ, लेकिन इसी के साथ उसके गाल जलने लगे। कहर उस दिशा में चलने लगी जहां से हंसने की आवाज आ रही थी। जैसे जैसे कहर उस आवाज के नजदीक जा रही थी, उसे पता लग रहा था कि यह आवाज किसी लड़की की। एल्विश का कमरा बड़ा नहीं बल्कि बहुत बड़ा था। कहर बाथरूम के सामने खड़ाई थी क्योंकि उसे हंसने की आवाज बाथरूम के अंदर से आ रही थी। कहर के माथे पर सिकन आ गई। तभी उसे अंदर से एक लड़की की आवाज आई, बेबी तुम्हारी सुहागरात कैसी रही? तुम्हारी बीवी तुम्हें खुश करने लायक है भी कि नहीं? तभी अंदर से एक आदमी की आवाज आई, हम अभी उसे बहुत कुछ सीखना है, तुम्हारी तरह ट्रेन नहीं है और जो बात तुम में है वो, उसने कहा। तभी उस लड़की ने कहा, बेबी तभी तो तुम मेरे साथ हो, आज अपनी सुहागरात वाले दिन तुम्हें अपनी बीवी के साथ होना चाहिए। दरवाजे पर खड़ी कहर की आंखों में आंसू आ गए। कहर का दिल बैठा जा रहा था। कहर ने अपने कांपते हाथों से डोर को थोड़ा सा धक्का दिया। कहर ने हिम्मत करके बाथरूम के अंदर देखा और दंग रह गई। कहर के पैरों तले जमीन खिसक गई। कहर पर अपनी आंखों को यकीन नहीं हो रहा था कि यह आदमी कोई और नहीं उसका पति था और वह लड़की। कहर ने उस लड़की को देखा था। कहर की आंखों से लगातार आंसू बहने लगे और उसने अपने कदम पीछे लिए और बेड के नीचे बैठ गई। अपने कपड़े उठाकर जल्दी जल्दी पहनने लगी। कहर को अब अपने दर्द से कोई मतलब नहीं था। जैसे कहर के बाल अस्त व्यस्त थी। कहर ने जैसे तैसे कपड़े पहने और रूम का दरवाजा खोलकर दब्बे पाव वहां से निकल गई। कहर आज टूट चुकी थी। अभी जिस आदमी के साथ उसकी कुछ वक्त पहले शादी हुई थी उसने उसे किसी और लड़की की बाहों में देखा था। कहर ने घूमकर अग्निवंशी निवास को देखा और फिर वहां से भागते हुए चली गई। कहर बेसुध उसी सड़क पर भाग रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वह जाए कहाँ। उसे ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने उसकी पीठ पर छुरा भोंका हो। आज उसने पहली रात अपने पति का असली चेहरा देख लिया था और यह जानते हुए भी कि वह उसके साथ कैसे रह सकती थी। आसमान ने भी अपनी दिशा बदल ली थी और रिमझिम बारिश होने लगी थी। कहर की आंखों से झरझर आंसू बह रहे थे। बेसुध बेहवास हालत में वह बस पागल की तरह सड़क पर भाग रही थी। कहर भाग रही थी। वह अभी भी उस अपने उस लाल जोड़े में थी और उसकी मेहंदी का रंग भी नहीं उतरा था। कहर के सामने से कार आ रही थी। हॉर्न लगातार बज रहा था, लेकिन आज शायद कहर को कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। तभी उस कार ने कहर को टक्कर मार दी और कहर वही बेहोश हो गई। उसके सिर से खून बहने लगा। 5 साल बाद हैदराबाद। मौसम सुहाना था, रिमझिम बारिश हो रही थी। एक बड़ी सी बिल्डिंग की 23 फ्लोर पर केबिन था जिसमें एक लड़की ग्लास वॉल के पास खड़ाई होकर अपने बीते हुए अतीत को गुजरते हुए देख रही थी। आज पूरे 5 साल बीत चुके थे उस मनहूस रात को। तभी किसी ने पीछे से कहा, मैम मिस्टर रवि ने हमें सारी डिजाइन्स मेल कर दिए हैं, आप एक बार चेक कर ले और उसके बाद हम स्टाफ को उनका काम दे सके। उस लड़की ने मुड़कर अपनी मैनेजर की तरफ देखा और बोली, मिस्टर रवि हमारे पुराने और सबसे इम्पोर्टेंट क्लाइंट है, इनके काम में कुछ भी गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज ये हमारे लिए और हमारी कंपनी के लिए सही नहीं होगा। मैनेजर विधि ने अपना सिर हाँ में हिलाते हुए कहा, ओके कहर मैं। कहर ने सर्द लहजे में कहा, go and do your job. Vidhi वहां से चली गई क्योंकि वह जानती थी कि उसकी बॉस अपने काम को लेकर कितनी डेडिकेटेड थी। कहर अपने डेस्क पर आकर बैठ गई और लैपटॉप पर ईमेल्स चेक करने लगी। कहर बहुत सीरियस लग रही थी। कहर ने अपनी हैंड वॉच की तरफ देखा और बोली, वो आ गए होंगे। कहर ने अपना काम वही रोक दिया और खड़ी हो गई। कहर अपनी कार से बाहर निकल गई और लिफ्ट की तरफ बढ़ गई। सारा स्टाफ कहर को देख रहा था, लेकिन उसके तुरंत बाद वह लोग सब अपने काम में लग गए। कहर अपनी कार में बैठी थी, ड्राइवर कार ड्राइव कर रहा था। कुछ देर में कार केआर विला के अंदर दाखिल हुई। केआर विला की नेम प्लेट चमक रही थी। कहर कार से बाहर निकली और अपने कदम अंदर की तरफ बढ़ा दिए। कहर ने लिविंग हॉल अपने कदम रखे और सोफे पर आकर बैठ गई। कहर ने अपनी आंखें बंद कर ली और अपने सिर पर हाथ रखकर टैप करने लगी। तभी कहर को महसूस हुआ कि कोई उसके पैरों से आकर लिपट गया और कोई उसके बाजुओं से आकर लिपट गया और कोई उसके सिर पर हाथ रखकर दबा रहा था। कहर के होठों पर छोटी मुस्कान खिल गई। कहर ने धीरे से अपनी आंखें खोली और अपने चांद के टुकड़ों को देखा और उसका दिल नर्म पड़ गया। कहर ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम तीनों यहाँ? ईशान, आहान, विहान ये कहर के बेटे थे। तभी उसके पीछे से एक आदमी ने कहा, आ गई तुम, ये तीनों कब से तुम्हारी राह देख रहे हैं। कहर ने मुस्कुराते हुए कहा, आज तुम भी जल्दी आ गए समीर।
समीरा ने सामने आते हुए कहा, आज काम जल्दी खत्म हो गया। कहर ने सिर हिला दिया। वही कहर ने अपने बच्चों की तरफ देखते हुए कहा, तुम तीनों ने कुछ खाया? ईशान ने कहर की तरफ देखा और बोला, मम्मा I miss you. कहर ने मुस्कुराते हुए ईशान को अपनी गोद में उठा लिया और उसके दोनों गालों पर किस करते हुए बोली, क्या हुआ, मेरे बच्चे को क्यों मिस कर रहा है मम्मा को? ईशान ने कहर गले हुए धीरे से कहा, आपकी बहुत याद आ रही थी। तभी आहान बोला, मम्मा। फिर आहान सोफे पर चढ़ गया और कायरा को साइड हग करते हुए बोला, मम्मा I was also missing you a lot. तभी रिहान ने भी कहा, मम्मा I also missed you very much. कहर ने अपने तीनों बच्चों को बाहों में समेट लिया और फिर बारी तीनों के गालों को चूमते हुए बोली, मामा also missed all three of you a lot. Sameer ने उन चारों को देखते हुए कहा, आज कुछ है क्या, बहुत प्यार हो रहा है। तभी चारों ने समीर को घूरा। समीर ने अपने कंधे उनका दिए। कहर ने अपने बेटे की तरफ देखते हुए कहा, सच सच बताओ तुम तीनों ने कौन से कांड किया है, इतने भोले तो नहीं है तुम लोग। कहर शक की नजरों से अपने बेटे को देख रही थी। ईशान, आहान, रिहान एक दूसरे को देखने लगे। वह आंखों ही आंखों से एक दूसरे को इशारा कर रहे थे और उनके इशारों को कहर भी देख रही थी और समझ गई थी कि उसके बेटों ने फिर से कोई कांड किया है, वह भी बड़ा वाला, वरना इतनी मासूमियत से उसके पास नहीं आते। तभी समीर ने कहा, इन तीनों ने आज स्कूल में। तभी ईशान, आहान, रिहान तीनों मिलकर समीर को घूरने लगे और बोले, डैडा। समीर ने कहा, तुम तीनों ने जो किया है तुम्हारी मम्मा को पता होना चाहिए। तभी कहर ने अपने बेटों को घूरते हुए कहा, क्या किया है तुम तीनों ने, मुझे साफ साफ बताओ वरना। ईशान, आहान और विहान ने एक दूसरे को देखा और बोले, मम्मा। तभी समीर बोला, इन तीनों ने स्कूल में अपनी क्लास के बच्चों से लड़ाई की और इतना ही नहीं, इन तीनों को प्रिंसिपल ने ऑफिस में बुला लिया था और उसके बाद मुझे कॉल कर कर ऑफिस बुलाया। समीर की बात सुनकर कहर अपने तीनों बेटों को घूरने लगी और बोली, ऐसा क्या कर दिया तुम तीनों ने की तुम्हारे डैडा को प्रिंसिपल ने ऑफिस में बुला लिया। ईशान, आहान और विहान सिर झुकाकर नीचे खड़े थे। कहर ने जोर से डांटते हुए कहा, अगर नहीं बताया तो तीनों को पनिशमेंट मिलेगी। समीर ने कहर की तरफ देखा और बोला, सॉर्ट आउट हो गया है सब, अब डांटो मत। कहर ने हल्की गुस्से में कहा, समीर तुम बीच में मत आओ, तुमने ही इन तीनों को सिर पर चढ़ा रखा है, तुम्हारी वजह से यह बिगड़ गए हैं। ये चौथी बार है प्रिंसिपल ने जो तुम्हें ऑफिस बुलाया है। समीर को डांट पड़ गई थी। समीर को डांट पिंगते देखकर ईशान, आहान और विहान तीनों नीचे मुंह करके धीरे से हंसने लगे। कहर ने तीनों को घूरा और मन ही मन बोली, मेरी बेटे ना जाने क्यों इतने लड़ाकू है। ईशान, आहान, विहान सिर नीचे खड़ा कर कहर के सामने खड़े थे। कहर सोफे पर बैठी उन तीनों को घूर रही थी और मन ही मन सोच रही थी, मेरे बेटे ना जाने क्यों इतनी जिद्दी हैं। कहर ने ईशान का कान पकड़ लिया और खींचते हुए बोली, क्या किया है तुम तीनों ने? ईशान ने धीरे से कहा, मम्मा दर्द हो रहा है। ईशान की हालत देखकर आहान और विहान एक दूसरे को देखने लगे और फिर आंखों ही आंखों में कुछ इशारा करने लगे। उनके इशारे को कहर भी देख रही थी और उसकी आंखें छोटी छोटी हो गई। तभी आहान ने धीरे से कहा, मम्मा ईशान को चोट लगी है। ये सुनकर कहर हैरान हो गई और उसने जल्दी से ईशान का कान छोड़कर उसे गोद में उठा लिया और बोली, कहाँ चोट लगी है तुम्हें? कहर के फेस पर चिंता दिख रही थी। कहर ईशान के गाल को सहलाने लगी। जितनी हैरान कहर थी उतना ही हैरान ईशान भी था और उसने तिरछी नजरों से अपने भाइयों को घूरा और मन ही मन सोचने लगा, ये दोनों मुझे मम्मा कहाँ से पिटवा कर ही मानेंगे। कहर का ध्यान अब उस बात से हट गया था। समीर ने छोटे छोटे शैतानों की तरफ देखा और खुद से बोला, कितने चालाक हैं, अपनी मम्मा को ही उल्लू बना रहे। आहार और विहान एक दूसरे को देखने लगे और फिर हल्का सा मुस्कुरा दिए और खुद से बोले, प्लान सक्सेसफुल। कहर ईशान को लेकर रूम की तरफ बढ़ गई और उसने आहान और विहान को अपने पीछे आने के लिए। समीर ने मुस्कराते हुए कहा, तुम सब डिनर कर लेना, मेरा वेट मत करना, मैं आज इम्पोर्टेंट मीटिंग से रिलेटेड देर आऊंगा। तभी विहान दौड़ता हुआ समीरा के पास आया और उसके पैरों से लिपटते हुए बोला, डैडा मत जाओ ना। तभी आहान भी आकर समीर के पैरों से लिपट गया और बोला, डैडा कहाँ जा रहे हो आप? समीरा ने आहान और विहान को उठा लिया और बोला, डैडा जल्दी आ जाएंगे, आप दोनों अच्छे बच्चों की तरह टाइम पर खाना और सो जाना। कहर ने समीर को देखा और बोली, टेक केयर। समीरा सिर हिला दिया और वहां से चला गया। कहर अपने तीनों बच्चों के साथ अपने रूम में आ गई और फिर तीनों को देखते हुए बोली, अब तुम तीनों अपना ये नाटक बंद करो और मुझे बताओ कि आखिर तुम तीनों ने किया हंगामा मचाया है स्कूल में। ईशान, आहान और विहान डर गए। इसका मतलब कि उनकी मम्मा को उनका प्लान पता लग गया। उन तीनों ने एक दूसरे को देखा और फिर बोले, वह मम्मा। कहर ने कहा, तुम तीनों को क्या लगा तुम मुझे बुद्धू बना लोगे? तुम्हारी मम्मा हूँ मैं और तुम तीनों के रग रग से वाकिफ हूँ। कहर ने आहान की तरफ देखा और बोली, टेल मी आहान। आखिरकार आहान ने कहा, मम्मा वह ना क्लास में एक लड़का है जो ईशान भाई को गाली दे रहा था, इसलिए ईशान भाई ने उसे मारा और फिर मैं और विहान भी भाई के साथ मिल गए, लेकिन मम्मा उस बच्चे के दोस्त भी थे जो हमारे साथ लड़ रहे थे, हमने तो ज्यादा कुछ भी नहीं किया। कहर की आंखें छोटी छोटी हो गई और वह बोली, तुम तीनों इतना लड़ते क्यों हो? कोई कारनामा करे बिना तुम लोगों से रहा नहीं जाता, हर दूसरे दिन तुम्हारी कंप्लेन आती है। कहर उन तीनों को डांट रही थी और कहर की डांट सुनकर अहान और विहान और ईशान की आंखों में आंसू आ गए। कहर ने कहा, तुम तो इन दोनों से बड़े हो ना। ईशान ने धीरे से कहा, सॉरी मम्मा। ईशान अहान और विहान से बड़ा था। ईशान कहर का बड़ा बेटा था और अहान ईशान से छोटा था, लेकिन विहान से बड़ा था और विहान सबसे छोटा और सबसे ज्यादा नटखट और शैतान। तीनों भाइयों में शैतानी कूट कूट कर भरी थी। आए दिन उनके किस्से कहर के पास आते थे और कहर उन तीनों को डांटती थी, लेकिन फिर भी वह अपनी हरकतों से बाज नहीं आते थे। कहर ने मन ही मन कहा, मेरे बेटे ऐसे क्यों हैं? वहीं दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया, सिडनी, सुबह का वक्त हो रहा था। दो आदमी बॉक्सिंग कर रहे थे। एक आदमी काफी ज्यादा थक गया था। उसने कहा, बस अब और नहीं, I am tired. वह आदमी जमीन पर गिर गया था और वहीं पर लेट गया। तभी दूसरे आदमी के बाल उसकी फोरहेड पर बिखर गए थे। उसके चेहरे पर पसीना पसरा हुआ था। उसकी आंखें तीखी थी। उसने बॉक्सिंग ग्लव्स अपने हाथ से निकाले और उन्हें साइड में फेंक दिया और फिर बोला, स्टेमिना बहुत कम है तुम्हारा। तभी लेटे हुए आदमी ने चिढ़कर कहा, 2 घंटे से हम फाइट कर रहे हैं, अब तेरा स्टेमिना इतना ज्यादा है, तू इंसान ही नहीं है। एल्विश ब्रो, तुमसे जितना इम्पॉसिबल है मेरा, जायद ने कहा। एल्विश ने जायद को देखते हुए कहा, एल्विश रघुवंशी ने कभी हारना नहीं सीखा, मेरी डिक्शनरी में हारने जैसा बोर्ड नहीं है। जायद ने मुस्कराते हुए कहा, हम I know bro. Elvish ने तिरछी नजरों से देखते हुए कहा, अब उठो और काम पर लग जाओ। जायद ने मुंह बनाते हुए कहा, सांस तो लेने दो, तुम्हारी तरह कोई पत्थर की मशीन नहीं हूं मैं, इमोशनलेस। एल्विश ने एक नजर जायद पर डाली और बोला, get to work or else salary will be deducted. ये सुनकर जायद का खून सूख गया और वो बोला, but I was only doing my job. Elvish ने सर्द लहजे में कहा, what if you don't get on with your work in 2 minutes. इतना कहने के बाद एल्विश वहां से बाहर चला गया। एल्विश के फेस पर कोई भाव नहीं थे। वही जायद ने एल्विश को जाते हुए देखा और खुद से बोला, उस दिन के बाद से कितना बदल गया है यह। इसके फेस पर उस दिन से एक स्माइल नहीं आई। उस दिन से उसका दोस्त पत्थर बन गया। उसके सीने में दिल धड़कना ही बंद हो गया था। सिडनी, एल्विश अग्निवंशी अपने केबिन में बैठा था। इस वक्त उसकी आंखों में कुछ नहीं दिख रहा था। एल्विश के सामने डॉक्यूमेंट्स का ढेर लगा हुआ था जिस पर उसे साइन करने थे।
एल्विश किसी रोबोट की तरह काम कर रहा था। तभी उसके डेस्क पर रखा उसका फोन बजने लगा। एल्विश ने एक नजर भर भी फोन की तरफ नहीं देखा। उसका फोन लगातार रिंग कर रहा था। उसका फोन कई बार कट चुका था, लेकिन एलिवेशन अपनी नजर उठाकर अपने फोन की तरफ नहीं देखा था। तभी एल्विश के केबिन में जायद ने कदम रखा और बोला, बॉस आपके घर से फोन आया। तभी जायद की नजर डेस्क पर वाइब्रेट कर रहे फोन पर गई। एल्विश ने एक नजर जायद की तरफ देखा और बोला, अगर कोई इम्पोर्टेंट काम नहीं है तो गो फ्रॉम here. जायद ने कहा, ब्रो तुम्हारी दादी की तबीयत बहुत खराब है, वह हॉस्पिटल में एडमिट है। एल्विश ने अपना सिर उठाकर जायद की तरफ देखा और बोला, this time also it will be some trick of his दादी। नहीं, पहले भी ऐसा किया है, वह मुझे वापस बुलाने के लिए कुछ भी कर सकती है। जायद ने चिंता भरी आवाज में कहा, मुझे नहीं लगता कि इस बार यह उनका प्लान है, क्योंकि वीडियो कॉल की थी उन्होंने और मैंने देखा है कि तुम्हारी दादी सचमुच एडमिट है। एलिवेशन ने बिना किसी भाव के कहा, I am sorry, इस बार भी यह उनका कोई नया drama है। जायद ने कहा, ब्रो तू कब तक वापस नहीं जाएगा? 5 साल बीत चुके हैं, 5 साल से दादी तुझे मिलने के लिए तड़प रही है, ऐसी भी क्या नाराजगी है तुझे दादी से? तू तो उनके लिए कुछ भी कर गुजरने को तैयार था ना, तू अपनी फैमिली में से किसी को भी नहीं मानता, लेकिन दादी वह तो तेरी प्योरिटी थी ना, और आज दादी अपनी आखिरी सांसें गिन रही है, वह बहुत ज्यादा बीमार है और उन्हें तेरी जरूरत है, वह अपने पोते से मिलना चाहते हैं। एल्विश ने कुछ नहीं कहा। जायद ने आगे कहा, मैं वापस जाने की टिकट बुक कर रहा हूँ और एक बात, अगर दादी ठीक हो जाती है तो तू वापस आ जाना, मैं तुझे कौन सा वहां पर परमानेंट रुकने के लिए कह रहा हूँ। जायद की बात सुनकर एल्विश ने अपने होंठ भींच लिए और अपनी मुट्ठियों को आपस में कस लिया, लेकिन कुछ नहीं कहा और वहां से उठकर चला गया। लेकिन जायद समझ रहा था उसका दोस्त इस वक्त बहुत गुस्से में था। जायद ने उसे कुछ पल अकेला छोड़ना ही बेहतर समझा। वही इंडिया, हैदराबाद, KR mansion. कहर डाइनिंग टेबल पर बैठी थी और उसके तीनों बेटे भी उसके आसपास ही बैठे थे। तीनों अपना डिनर कर रहे थे। उन्हें देखने से कोई नहीं कहेगा कि वह 5 साल के थे, क्योंकि जिस मैनर्स से वह खा रहे थे वो उनकी एज के बच्चे नहीं कर सकते। कहर कभी कभी अपने बच्चों को देखकर हैरान हो जाती थी। उसे लगता ही नहीं था कि वह उसके बच्चे हैं, क्योंकि कहर के बच्चे बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट स्मार्ट थे। अपनी उम्र के बच्चों से दुगना दिमाग था उनके पास। उसने कभी अपने बच्चों को कुछ नहीं सिखाया, बल्कि उसके बच्चों को पहले से ही सब कुछ पता है। कभी कभी अपने बच्चों की स्मार्टनेस देखकर वह खुद दंग रह जाती थी और सोचती थी कि उसके बच्चों के अंदर इतना टैलेंट आया कहाँ से उसके बच्चे बहुत लड़ाकू थे और घमंडी भी और खड़ूस स्वभाव वाले, जितने भी है उतने ही ज्यादा दुष्ट बच्चे थे। जिदीपन में इन तीनों ने सबको पीछे छोड़ रखा था, लेकिन कहर खुश थी कि उसके बच्चे इतने इंटेलिजेंट स्मार्ट थे। कहर अपने बेटे को देख देख कर ही तो जी रही थी। कुछ देर में डिनर करके तीनों अपने कमरे में चले गए। कहर अपनी स्टडी रूम में चली गई, उसे कुछ पेंडिंग काम करना था। कहर अपनी स्टडी रूम में चेयर पर बैठी थी और उसके सामने लैपटॉप था। लैपटॉप पर वह डिजाइन्स को डिजाइन कर रही थी। अपने काम को लेकर सीरियस और सेंसिटिव थी। वह अपने काम में कभी लापरवाही नहीं बरतती थी। कहर को काम करते हुए करीबन 2 घंटे हो गए थे। कहर बहुत थक गई थी और उसे बहुत नींद आ रही थी, लेकिन उसे काम भी खत्म करना था। कहर ने कुछ पल आंखें बंद की और फिर उसकी आंखों के सामने वही पल घूमने लगे। कहर एक बार फिर बाथरूम के दरवाजे के सामने खड़ी थी और अंदर का नजारा देख रही थी। कहर के कानों में उस लड़की के शब्द गूंज रहे थे। कहर ने उस आदमी का चेहरा देखा, वह उस चेहरे को कभी नहीं भूल पाई थी। कहर की आंखों के सामने उसका पति और वो लड़की इंटीमेट हो रहे थे। उन दोनों की आवाजें और सरगोशियां उसके कानों में गूंज रही थी। कहर रो पाई। आज उसकी शादी हुई थी और आज उसका पति किसी और की बाहों में है। उस दोनों ने बेशर्म की तरह कहर की तरफ देखा। कहर ने झटके से अपनी आंखें खोली और हौंफने लगी। कहर जोर जोर से सांसें ले रही थी। कहर ने अपने गाल को छुआ और फिर अपने हाथ को देखा। देखकर आंसुओं की बूंदें थी। कहर ने बेरहमी से अपने आंसू पोंछे। 5 साल हो चुके थे इस बात को, लेकिन आज भी उसके जख्म हरे हो जाते थे। यह एक ऐसा जख्म था जो वह कभी नहीं भूल सकती। 5 साल लग गए थे उसे इस जख्म को भुलाने में, लेकिन अभी तक ये जख्म हरा का रहा था। कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो कभी नहीं भुलाए जा सकते। कहर अपनी पुरानी और कड़वी यादों से बाहर निकलने की बहुत कोशिश करती थी, लेकिन ना जाने क्यों बार बार उसके जेहन में ये चीजें जख्म कर देती थी। वह जख्म जिसे वह कभी नहीं भर पाई। कहर अपनी पुरानी और कड़वी यादों से बाहर आ गई थी और फिर अपने बच्चों के बारे में सोचने लगी। उसने अपने सामने रखा लैपटॉप बंद किया और स्टडी रूम से बाहर आ गए। कहर अपने बच्चों की रूम की तरफ जा रही थी। कहर का सुकून उसके बच्चे थे। कहर अपने बच्चों के रूम में थी और उसकी आंखों में गुस्सा उतर आया। उसके तीनों शैतान बच्चे अभी भी जाग रहे थे और आईपैड पर कुछ ना कुछ कर रहे थे। तीनों इतने बिजी थे कि उनको ध्यान ही नहीं था कि उनकी मम्मा उनके कमरे में आ चुकी है। कहर ने वक्त देखा तो रात के 1 o'clock बज रहे थे। कहर ने थोड़ा खांसा ताकि उसके बच्चे जो आईपैड में घुसे हुए थे वह बाहर निकल आए। ईशान, अहान और विहान तीनों चौंक गए और उन तीनों ने सामने देखा। तीनों के चेहरे पर सर्द एक्सप्रेशन थे।
उनको देखकर कहर की आंखें और छोटी छोटी हो गई। उसके तीनों पिद्दी दूसरे बच्चे ऐसा लगता है जैसे कोई बड़े बिजनेसमैन हो। कहर ने अपना सिर ना में हिला दिया और अपनी गंभीर आवाज में बोली, तुम तीनों रात के 1 o'clock बजे तक क्या कर रहे हो? तुम्हें स्कूल नहीं जाना? अभी तक सोए क्यों नहीं? कहर ने डांटते हुए कहा। अपनी मम्मा की डांट सुनकर ईशान, आहान और विहान एक दूसरे को देखने लगे और फिर उन्होंने जल्दी से लैपटॉप, आईपैड को बंद कर दिया और बेड पर लेट गए। कहर ने अपने तीनों बच्चों को घूरा और फिर उनके पास आ गई। कहर बेड के पास आकर तीनों को घूरने लगी। ईशान, आहान और विहान ने अपनी आंखें बंद कर ली थी जैसे वह सो गए हो। कहर भी बेड पर लेट गई। आज वह अपने तीनों बच्चों के साथ सोना चाहती थी क्योंकि आज वह बहुत बेचैनी महसूस कर रही थी। कहर के लेटे हैं विहान कहर के ऊपर आ गया और बोला, मम्मा। तभी ईशान और आहान भी कहर के दोनों साइड आ गए और कहर को तीनों देखते हुए एक साथ बोले, मम्मा। कहर ने थोड़ा डांटते हुए कहा, तुम तीनों अभी तक जाग रहे हो। तभी ईशान और आहान विहान ने छोटा सा मुंह बना लिया और बोली, मम्मा आज नींद नहीं आ रही, मम्मा आपकी याद बहुत याद आई। कहर ने अपने तीनों बेटों की तरफ देखा और बोली, क्यों, किसी ने कुछ कहा क्या? तभी ईशान ने धीरे से कहा, मम्मा क्या हमारी बड़ी फैमिली नहीं है? हमारी फैमिली में आप डैडा में आहान, विहान और कोई भी नहीं है, बल्कि बाकी सबके दादा दादी, नाना नानी, चाचा चाची सब होते हैं, मासी, लेकिन हमारा तो कोई भी नहीं है। थोड़ा उदास होते हुए ईशान ने कहा, मम्मा हम जॉइंट फैमिली में क्यों नहीं रहते? आहान ने पूछा। कहर के एक्सप्रेशन बदल गए और उसने कहा, ये सब तुमसे किसने कहा, कौन सिखाता है तुम्हें ये सब? तभी विहान ने कहा, मम्मा हमारी क्लास में सभी बच्चों के दादा दादी उनके लिए चॉकलेट लेकर आते हैं, लेकिन हमारे पास तो नहीं है। अपने बच्चों की बातें सुनकर कहर के दिल में एक बार फिर जख्म उतर आया। कहर इमोशनल हो गई और उसने अपने तीनों बच्चों को इस जोर से गले लगा लिया और खुद से बोली, क्या मैं एक अच्छी माँ नहीं हूँ? क्या मैं एक अच्छी माँ बनने में कामयाब नहीं रही? क्यों मेरे बेटे को दूसरों की कमियां महसूस होती हैं? कहर के पास अपने बेटों के सवालों का जवाब नहीं था। ये सवाल उसके बेटे उससे कई बार पूछ चुके थे, लेकिन जब उसके पास जवाब ही नहीं था तो वह उन्हें क्या ही कहती है। कहर ने बात टालते हुए कहा, इतनी रात हो चुकी है, तुम तीनों को सो जाना चाहिए। उसके बाद कहर ने अपने तीनों बेटों को डांट कर सुला दिया।
कहर की आंखें नम हो गई। वह हर नामुमकिन कोशिश करती थी कि उसके बच्चों को कोई तकलीफ ना हो, लेकिन फिर भी कुछ चीजों की कमियां वह कभी पूरी नहीं कर सकती थी। भले ही जिंदगी ने उससे बहुत कुछ छीना था, लेकिन उसे 3 खूबसूरत तोहफे भी दिए थे। कहर को भी अपने घर वालों की बहुत याद आती थी। 5 साल भी चुके थे, 5 साल कम नहीं होते, लेकिन उसके बाद से वह अपने घर वालों से नहीं मिली थी। उस रात में उसकी पूरी जिंदगी बदल दी थी। उसने अपना सब कुछ खो दिया था। अगली सुबह लखनऊ एयरपोर्ट के बाहर कारों का काफिलाना खड़ा था। एयरपोर्ट पर बहुत भीड़ थी, रिपोर्टर की लाइन लगी हुई थी, क्योंकि 5 साल बाद फेमस बिजनेसमैन एल्विश अग्निवंशी इंडिया वापस आ रहे थे और यह खबर पूरे मीडिया में फैल गई थी। एल्विश ने जैसे अपना कदम बाहर रखा वैसे ही रिपोर्टर्स ने उसे घेर लिया, उस पर टूट पड़े थे और एल्विश के बॉडीगार्ड्स उसे उन रिपोर्टर्स को उसके पास नहीं आने दे रहे थे, लेकिन रिपोर्टर भी कहा कम थे, कोई ना कोई एल्विश से लगातार कोई सवाल पूछ रहा था। एल्विश के फेस पर कोई भाव नहीं थे। जायद ने मीडिया का पागलपन देखते हुए कहा, ब्रो तुम्हारे आने की खबर यहाँ पर फैल चुकी है, तुम जल्दी से कार में बैठे और यहाँ से निकलो, वरना यह मीडिया तो तुम्हें यहाँ से जाने नहीं देगा। एल्विश जाकर अपनी कार में बैठ गया और कारों का काफिलाना वहां से गुजरने लगा। देखने वाले लोग बस देखते ही रह गए। एल्विश की आंखें के सामने कुछ पल गुंजरने लगे, उसकी आंखें और सर्द हो गई। यह शहर उसे किसी चीज की याद दिला रहा था। Multi speciality hospital. Car का काफिलाना आकर हॉस्पिटल के बाहर रुका। इतनी गाड़ियों को देखकर वहां का सिक्योरिटी गार्ड भी चौंक गया। सिक्योरिटी गार्ड इतना तो समझ गया था कि यह रिच लोग हैं। गाड़ियों का काफिलाना रुकते ही ड्राइवर बाहर आया। उसने बैक सीट का डोर ओपन किया। एल्विश ने अपना कदम बाहर रखा और सामने सर्द निगाहों से देखा और अपने कदम अंदर की तरफ बढ़ा दिया। जायद भी कार से बाहर आया और एल्विश के पीछे चला दिया। हॉस्पिटल के अंदर एल्विश को देखकर सभी हैरान हो रहे थे, क्योंकि लखनऊ में एल्विश फेमस था। Room number 8। एक बूढ़ी औरत हॉस्पिटल बेड पर लेटी हुई थी। उस बूढ़ी औरत के बगल में उसकी पूरी फैमिली खड़ी थी। कुछ के फेस पर फिक्र थी और कुछ के फेस पर बनावटी फिक्र थी और कुछ अंदर से बहुत खुश थे, जैसे कि वह उसके मरने का इंतजार कर रहे हो। शीतल ने मन ही मन कहा, ये बुढ़िया कब मरेगी, कितना टाइम वेस्ट होता है इसके चक्कर में, उफ। लेकिन फिर भी उसने अपनी आंखों में आंसू लाते हुए कहा, आप कब ठीक होगी? और अंदर से शीतल चाहती थी कि यह बुढ़िया मर जाए। तभी वार्ड के अंदर एल्विश ने अपना कदम रखा और अपनी सर्द निगाहों से बेड की तरफ देखा। किसी की आहट को सुनकर सबने वार्ड के डोर की तरफ देखा। एल्विश एक्सप्रेशन लेस फेस के साथ अपनी पॉकेट में हाथ डाले खड़ा था। उसकी आंखों पर आई शेड्स लगे हुए थे। एल्विश को अचानक से देखकर सब हैरान हो गए। शीतल ने मन ही मन गुस्से से सोचा, ये यहाँ क्या कर रहा है, इतने सालों बाद ही यहाँ क्या करने आया है। शीतल के एक्सप्रेशन देखकर साफ पता चल रहा था कि एल्विस को यहाँ देखकर वह बिल्कुल खुश नहीं थी, उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। सभी अचानक से एल्विश को देखकर हैरान थे क्योंकि एल्विश को यहाँ देखना उनके लिए अनएक्सपेक्टेड था। एल्विश को अचानक से यहाँ देखना उनके लिए एक शब्द में जैसा था। इतने सालों बाद एल्विश को देखकर उन लोगों के मन में ढेरों सवाल आ रहे थे। एल्विश ने एक नजर भी सबको नहीं और सीधा चलकर अंदर आ गया। तभी शीतल एल्विश के पास आने लगी, लेकिन तभी एलिवेशन अपना हाथ दिखाकर उसे रोक दिया। डोंट. शीतल पीछे हो गई। वहां मौजूद सभी जानते थे कि एल्विश शीतल को बिल्कुल पसंद नहीं करता, वह उसे देखना तक बर्दाश्त नहीं कर सकता। ऊपर से तो शीतल ऐसा दिखा रही थी जैसे वह एल्विश के आने से बहुत खुश थी, लेकिन अंदर ही अंदर उसको बहुत गुस्सा आ रहा था। उसको एल्विश का रवैया अपने प्रति बिल्कुल पसंद नहीं था। हैदराबाद। कहर और उसके तीनों बच्चे सोकर उठ चुके थे और कहर तीनों बच्चों को नहला रही थी क्योंकि जो भी हो लेकिन उसके बेटे थे छोटे छोटे और अभी वह खुद से नहा नहीं पाते थे, हालांकि बड़े बनने की कोशिश बहुत करते थे। तभी ईशान ने कहा, मम्मा मैं बड़ा हो गया हूँ, मैं अब खुद बाथ ले सकता हूँ। ईशान ने अपनी प्यारी सी आवाज में कहा, आपको मुझे नहलाने की जरूरत नहीं है। तभी आहान बोला, मम्मा मैं भी बड़ा हो गया हूँ, मैं भी खुद नहा सकता हूँ, आपको मेरी फिक्र करने की जरूरत नहीं है अब। तभी विहान बोला, हाँ मम्मा मैं भी बड़ा हो गया हूँ, अब आप मेरे को बात मत दिया करो। कहर ने अपने तीनों बेटों को बुरी तरीके से गोरा और डांटते हुए बोली, चुपचाप बैठो, अगर अब एक और शब्द बोला तो मार पड़ेगी। ईशान विहान पर आहान तीनों ही बैठकर तीनों वास्तव में बैठे हुए थे और कहर अपने तीनों बेटों को की पीठ पर शौक लगा रही थी। कहर रे मन ही मन का है, तीनों इतने विधि विधि से और हरकतें ऐसी करेंगे जैसे 25 साल के हो। कहर अपने तीनों बेटों के बालों पर बारी बारी से शैम्पू कर रही थी। कहर को वह वक्त याद आ गया जब उसके बेटे छोटे छोटे से थे, 2-3 साल के थे और वह ऐसे एक्सप्रेशन बनाकर रखते थे जैसे हर किसी को अपनी आंखों से घूर घूर कर ही मार डालेंगे। लेकिन कहर को अपने बेटों की फिक्र भी हो रही थी, खासकर विहान की। विहान को एक डिसऑर्डर था, उसने इस बारे मैं कल डॉक्टर से मिलकर सलाह ली, लेकिन उसे कोई अच्छा सॉल्यूशन नहीं मिल पाया। विहान का ट्रीटमेंट चल रहा था। कहर को अपने बेटे की बहुत फिक्र हो रही थी, इसलिए उसने एक फैसला लिया था। जब वह लखनऊ में रहती थी तब वहां पर एक जाना माना आयुर्वेदिक हॉस्पिटल था जहां पर बच्चों का अच्छे से इलाज किया जाता था। लेकिन प्यार को ये समझ नहीं आ रहा था कि उसके बेटे को ये डिसऑर्डर कैसे हुआ। असल में विहान को बचपन से ही डिसऑर्डर था। वह लोगों से दूर रहना पसंद करता था, उसे लोगों के ज्यादा टच पसंद नहीं थे। और वही आहान को भी OCD था, उसे भी गंदगी से सख्त नफरत थी। कहर को समझ नहीं आ रहा था कि कभी उसके खानदान में ऐसी बीमारियां किसी को नहीं लगी तो उसके बेटों को ही ऐसी बीमारियों का सामना क्यों करना पड़ रहा है। इसमें सिर्फ ऐसा ही ठीक था जो बिल्कुल फिट एंड फाइन था, लेकिन कहर को अपने दोनों बेटों की बहुत फिक्र हो रही था। वह अपने बच्चों का इलाज अच्छे से अच्छे डॉक्टर से करा रही थी, लेकिन तभी उसे पता चला है कि लखनऊ में एक ऐसा डॉक्टर है जिसके पास हर बीमारी का इलाज है। उस डॉक्टर से हर कोई नहीं मिल सकता, इसलिए कहर ने सोचा था कि वह उस डॉक्टर से मिलेगी और अपने बेटों के बारे में बात करेगी। वह चाहती थी कि उसके बेटे बिल्कुल ठीक हो जाए। कहर ने अपने तीनों बेटों को हग कर लिया और उनके फोरहेड पर किस करते हुए खुद से बोली, तुम तीनों ही तो मेरी जिंदगी हो और एक जीने की वजह तुम तीनों के लिए ही तो जी रही हूँ। कहर की आंखें नम हो गई और उसकी आंखों से आंसू लुढ़क कर उसके गाल पर आ गए। अगर उसके बेटे को कुछ हो गया तो क्या करेगी? उसे जो करना पड़ेगा वह करेगी। अगर उसे वापस उस शहर में जाना पड़ेगा तो वह जाएगी, क्योंकि उसके बेटों से बढ़कर उसके लिए अब कोई नहीं था। ईशान ने कहर के गाल पर किस करते हुए कहा, I love you mama. तभी आहान भी कहर के दूसरे गाल पर किस करते हुए बोला, लव you mama. Vihaan कहर के फोरहेड पर किस करते हुए बोला, लव you मामा ढेर सारा। कहर ने अपने तीनों बेटों को नहलाया और विहान को बाहर लाने लगी और उसके पीछे ईशान और आहान दोनों अपने बेबी टॉवल को लपेट बाहर आ रहे थे। उनके छोटे छोटे टॉवल उनकी कमर पर थे। कहर अपने पिदियों को देख रही थी, उसके चेहरे पर बड़ी सी मुस्कान थी। जो भी कहो, उसके बेटों की पर्सनैलिटी बचपन से ही बहुत अलग और यूनिक थी। कहर अपने तीनों बेटों को स्कूल के लिए तैयार कर रही थी। कहर ने अपने बेटों को घूरते हुए कहा, अगर तुम तीनों ने आज कोई शैतानी की और मुझे तुम्हारी कोई कंप्लेन आई तो मैं तुम तीनों का स्कूल छुड़वा दूंगी। ईशान, आहान और विहान ने अपनी मम्मा की तरफ देखा और एक दूसरे को देखते हुए बोले, मम्मा आप फिक्र ना करें, अब हम तीनों बिल्कुल नहीं लड़ाई करेंगे। उसके बाद ईशान, अहाना, विहान ने एक दूसरे को आंख मारी और तिरछा मुस्कुराने लगे। कहर ने अपने बेटे को तैयार किया और फिर वह तीनों ब्रेकफास्ट के लिए डाइनिंग टेबल पर आकर बैठ गए। कहर के घर में काम करने वाले नौकरों ने बच्चों को हेल्दी ब्रेकफास्ट दिया और कहर भी अपना ब्रेकफास्ट कर रही थी। उसके बाद कहर ने अपने तीनों बच्चों को अपनी कार से स्कूल ड्रॉप किया। स्कूल छोड़ने के बाद वह अपने ऑफिस पहुंच गई। वही एल्विश ने अपनी दादी सुमित्रा की तरफ देखा। एल्विश के फेस पर इस वक्त कोई भाव नहीं थे। वही पूरा परिवार भी चुपचाप खड़ा था। एल्विश की दादी सुमित्रा ने धीरे से अपनी आंखें खोली और अपने सामने एल्विश को देखकर बोली, एल्विश 5 साल बाद अपने पोते को देखकर सुमित्रा की खुशी का ठिकाना नहीं था। उन्होंने तो उम्मीद ही छोड़ दी थी कि वह अपने पोते को कभी दोबारा देख भी पाएंगी। सुमित्रा बहुत इमोशनल हो गई थी एल्विश को देखकर, लेकिन एल्विश के भाव वैसे के वैसे ठंडा थे। सुमित्रा की हालत सच में खराब थी। ऐसा लग रहा जैसे इन 5 सालों में वह बहुत ज्यादा बुरी हो गई हो। उनके चेहरे पर रिंकल्स थे और तो और उनके बाल भी सफेद हो गए थे और कम थे। उनकी आंखों के नीचे डार्क सर्कल थे और वह पहले से काफी ज्यादा पतली हो गई थी। शीतल सुमित्रा के पास आने लगी, लेकिन तभी सुमित्रा ने शीतल को वही रोक दिया और एल्विश को अपने पास बुलाया। शीतल को अपनी बेइज्जती महसूस हुई। एल्विश ने अपनी दादी सुमित्रा के पास जाने की कोई जल्दबाजी नहीं दिखाई। तभी उसे वार्ड में एक और शख्स दाखिल हुआ। उसकी उम्र देखने से लग रहा था कि उनकी उम्र करीबन 50 के आसपास होगी। एल्विस ने जैसे ही उस शख्स को वार्ड में देखा वैसे ही वह उस वार्ड से बाहर चला गया। वह शख्स कोई और नहीं, एल्विस का डैड हर्षवर्धन था। हर्षवर्धन के चेहरे के भाव बदल गए। शीतल ने हर्षवर्धन को देखा और उनकी तरफ आते हुए बोली, हर्षवर्धन जी। तभी हर्षवर्धन ने शीतल की तरफ देखा और बोला, माँ की तबीयत कैसी है? उसके बाद हर्षवर्धन चलकर अपनी माँ यानी कि सुमित्रा के पास आ गया और अपनी माँ का हाथ पकड़ते हुए बोला, माँ। सुमित्रा ने अपना हाथ हर्षवर्धन से छुड़ा लिया और बोली, तुम्हारी वजह से मेरा पोता वार्ड से बाहर चला गया। शीतल के होठों पर तिरछी मुस्कान आ गई। इन दोनों बाप बेटे की खटक देखकर उसे ना जाने क्यों मजा आ जाता है। जिंदगी भर यह बाप बेटे दूसरे से ऐसे ही नफरत करते रहे। हर्षवर्धन ने कहा, आपका पोते को मेरा यहाँ आना अच्छा नहीं लगा, इसलिए वह यहाँ से चला गया और जब मैं यहाँ से जाऊंगा तब वह आपसे वापस मिलने आ जाएगा। हर्षवर्धन ने आगे कहा, आखिर आप अपने पोते को बुलाने में कामयाब हो ही गई माँ। शीतल ने मन ही मन गुस्से से कहा, सब कुछ इस बुढ़िया की वजह से हुआ है, ना ये कभी यह वापस आता और ना ही प्रॉपर्टी में हिस्सा लेता। वही दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया, एक लड़की अपनी हील्स के साथ टक टक करती आवाज के साथ आगे बढ़ रही थी। उसके गोल्डन ब्राउन बाल जो उसके शोल्डर तक थे, उसने वन पीस शॉर्ट ड्रेस डाल रखी थी। उसकी आंखों पर शेड्स लगे हुए थे। उसने जैसे ही एल्विश के केबिन के अंदर अपने कदम रखे, वैसे ही एल्विश के मैनेजर ने जयत ने कहा, Miss Josephine Salvatore, Mister Elvish is not in his cabin, अपने केबिन में नहीं है। जायत की बात सुनकर जोसेफिन साल्वाटोर ने कहा, Zayat where is Elvish, Elvish कहाँ है? जायत ने आगे कहा, ma'am boss left for India just yesterday, boss कल ही अर्जेंटली इंडिया के लिए निकल गए। जोसेफिन साल्वाटोर ने कहा, जायत एलिवेशन वापस कब तक आएगा, when will Elvish be back? Zayat ने कहा, मैम बॉस ने इस बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी, the boss did not give any information about this. Josephine Salvatore ने खुद से कहा, एल्विस मुझे इन्फॉर्म किए बिना कैसे जा सकता है? जोसेफिन साल्वाटोर को बहुत गुस्सा आ रहा था। जोसेफिन ने अपनी फोन निकाला और फिर उस पर ऑर्डर देते हुए बोली, मेरी इंडिया की फ्लाइट कंफर्म कर दो। जोसेफिन साल्वाटोर ने गुस्से से कहा, इतने सालों बाद एल्विश वापस क्यों गया है? जोसेफिन साल्वाटोर ने खुद से कहा, बहुत मुश्किल से एल्विश उसका हुआ था। इंडिया, हैदराबाद। कहर अपने केबिन में बैठी काम कर रही थी। आज उसका मूड काफी अच्छा था। तभी उसके केबिन में कोई विदाउट परमिशन एंटर हुआ और आकर चेयर पर बैठ गया। कहर ने अपना सिर ऊपर करके के देखा और उसकी आंखें फैल गई। कहर ने चौंक कर कहा, तुम यहाँ अचानक से क्या कुछ हुआ है? तुम अचानक से ऑफिस में क्या कर रहे हो? कहर ने पूछा। समीर ने हल्का मुस्कुराते हुए कहा, क्लेम डाउन, क्लेम डाउन। कहर ने कहा, तुम यहाँ क्यों आए हो? समीर ने मुंह बनाते हुए कहा, क्यों मैं यहाँ नहीं आ सकता? कहर ने कहा, वो अचानक से तुम्हें देखकर। तभी समीर ने कहा, मुझे तुम्हें कुछ बताना था। कहर ने सीरियस फेस बनाकर समीर की तरफ देखा और बोली से। कहर के सीरियस एक्सप्रेशन देखकर समीर ने भी सीरियस होते हुए कहा, ड्राइव मनोज दास जो ऑस्ट्रेलिया के बेस्ट डॉक्टर थे। कहर के फेस के भाव बदल गए। समीर ने आगे अपनी बात कंटिन्यू करते हुए कहा, ड्राइव मनोज दास ने रिटायरमेंट ले लिया और वह अब अपनी फैमिली के साथ रह रहे हैं। कहर ने कहा, फिर देर किस बात की है, हमें जल्दी ही उनसे मिलना होगा। समीर ने कहा, लेकिन अब किसी का भी इलाज नहीं करते और कई बड़े बड़े रईसों ने उन्हें कन्विंस करने की कोशिश की, काफी ज्यादा अमाउंट ऑफर किया, लेकिन उन्होंने हमेशा रिजेक्ट कर दिया और वह किसी से मिलना भी पसंद नहीं करते। अब कहर ने सीरियस होकर कहा, तो उन्हें कन्विंस करना होगा। कहर ने आगे कहा, अपने बच्चों के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ और एक बार कोशिश करने में जाता ही क्या है। उनकी करेक्ट एड्रेस का पता लगाओ। तभी समीर ने कहा, तुम्हारे कहने से पहले ही मैंने उनकी करेक्ट लोकेशन और एड्रेस दोनों फाइंड कर लिया। कहर ने कहा, गुड, फिर देर किस बात की, चलो आज ही हम शाम को निकलते हैं। कहर इन सब चीजों में बिल्कुल भी देरी नहीं करना चाहती थी। तभी समीर ने कहा, लेकिन एक प्रॉब्लम है। कहर की आंखें सर्द हो गई। समीर ने कहर की तरफ देखा और बोला, हमें लखनऊ जाना होगा। कहर के एक्सप्रेशन एक पल के लिए बदल गए और उसके बाद फिर सर्द हो गए। कहर बिना किसी एक्सप्रेशन की कहा, हम आज ही लखनऊ के लिए रवाना हो रहे हैं और यह मेरा फाइनल डिसीजन है। समीर के चेहरे पर चिंता की लकीरें थी। उसने कहर की तरफ देखा और बोला, क्या तुम वहां जाना चाहती हो? कहर ने कहा, मुझे भी बढ़कर मेरे बेटे हैं और उनके लिए कहर कुछ भी कर सकती हैं। समीर हल्का सा मुस्कुरा दिया। वह जानता था कि कहर ने ये डिसीजन बहुत मुश्किल से लिया होगा, लेकिन ये भी सच था कि वह अपने बेटों के लिए कुछ भी कर सकती हैं। समीर वहां से चला गया क्योंकि उन्हें जल्दी ही लखनऊ के लिए निकलना था, तो उसे कुछ प्रिपरेशन करनी थी। कहर ग्लास विंडो के सामने आकर खड़ी हो गई और वहां से उसे आधा शहर नजर आ रहा था। कहर की आंखें नम हो गई। उसकी आंखों के सामने वही सब एक बार फिर घूम गया था। उसने उस दिन के बाद से उसे शहर को छोड़ दिया था और दोबारा उस शहर की तरफ कभी मुड़कर नहीं देखा था। वह उसकी जन्मभूमि थी जहां पर वह पली बढ़ी थी, लेकिन आज वहां पर भी जाने के लिए उसे बहुत हिम्मत की जरूरत थी। उस शहर ने उसे कुछ ऐसे जख्म दिए थे जो कभी नहीं बन सकते। वही दूसरी तरफ एल्विश एक होटल रूम में फ्रेश हो रहा था। एल्विश अग्निवंशी नहीं गया था और वह वहां पर जाने भी वाला नहीं था क्योंकि अग्निवंशी निवास उसे किसी चीज की याद दिलाता था। एल्विश उस चीज को अपने दिल और दिमाग दोनों से निकाल चुका था और वह नहीं चाहता था कि उसके जख्म हरे हो जाए। जायद ने एल्विश के कमरे में अपने कदम रखे और फिर बोला, ब्रो आपको कैसा लगा होटल? ये यहाँ का सबसे बेस्ट होटल था तो मैंने यही बुक कर दिया। एल्विश ने कहा, हम। जायद ने एल्विश की तरफ देखा और बोला, ब्रो आपके यहाँ किसी चीज की तकलीफ नहीं होगी। इतना कहने के बाद जायद ने एल्विश से और बातें की बिजनेस रिलेटेड और फिर वहां से चला गया। एल्विश ने सिगरेट जलाई और फिर ग्लास विंडो से बाहर का नजारा देखने लगा। 5 साल बाद वह वापस अपने शहर आया था। 5 साल काम नहीं होते और यहाँ पर बहुत कुछ बदल गया था, बस एक चीज नहीं बदली थी और वह थे कुछ जख्म। एल्विश के फेस पर इस वक्त कोई भाव नहीं थे। हैदराबाद। कहर अपना लगेज तैयार कर रही थी, वहीं ईशान, आहान, विहान भी अपना अपना लगेज पैक कर रहे थे। अपनी सारी जरूरत की चीज रख रहे थे, जैसे कि अपना आईपैड, अपने ग्लव्स, अपनी कैप्स, अपने शॉर्ट पैंट्स, अपनी टी शर्ट और भी चीजें जो उन्हें पसंद थी। कहर ने मुस्कुरा कर अपने तीनों पिदियों की तरफ देखा। तीनों ने अपना रूम पूरा बिखर कर रख दिया था। कहर ने कहा, हो गई तुम तीनों की पैकिंग? ईशान, आहान और विहान ने कहा, मम्मा अभी नहीं, मुझे मेरे ग्लव्स नहीं मिल रहे। कहर मुस्कुरा कर बोली, it's okay, हम वहां पर जाकर तुम लोगों के लिए शॉपिंग कर लेंगे। उसके बाद कहर ने नौकरों से कहकर सारी लगेज बाहर भिजवा दिए और फिर अपने तीनों बेटों की तरफ देखते हुए बोली, वहां जाकर तुम तीनों को कोई शैतानी नहीं करनी। ईशान, आहान और विहान ने एक्साइटमेंट में अपना सिर हाँ में हिला दिया, जैसे वह कोई बहुत आज्ञाकारी बच्चे हो। असल में वो तीनों बहुत खुश थे कि वह अपनी मम्मा के साथ कहीं घूमने जा रहे थे। उनको तो यही लग रहा था और कहर ने भी अपने बच्चों को यही बोला था। कुछ देर में सभी कार में बैठे थे। ड्राइवर सीट पर ड्राइवर बैठा था, पैसेंजर सीट पर समीर बैठा था और बैक सीट पर कहर और उसके तीनों बच्चे बैठे थे। कार लखनऊ के लिए रवाना हो गई थी। 5 साल बाद वह वापस जा रही थी। कहर कार में अपने ईशान, आहान और विहान तीनों के साथ थी। कहर ने अपने तीनों बेटों की तरफ देखा जो उससे हक कर के अपना प्यार जता रहे थे। कहर ने भी अपने तीनों बेटों को बाहों में समेटते हुए ईशान, आहान और विहान के गालों को बारी से चूमते हुए सोचने लगी। उसे लग रहा था उसके बेटे जल्दी ही बड़े हो गए। अभी कल ही उसके बच्चों ने इस नई दुनिया में अपने कदम रखे थे और पल भर में वो इतने बिने हो गए थे। कहर ने मुस्कुरा हुए खुद से सोचा, जब उसने ईशान, आहान और विहान को गोद में लिया था तब उसके हाथ कांप रहे थे। उसके सामने एक एक करके सारी यादें सामने आ रही थी, उसकी घर और सब कुछ, और एक ऐसा जख्म जिसे वह चाह कर भी कभी भुला नहीं सकती। कहर ने अपने बेटों की तरफ देखा। इनको देखते ही वह अपना सारा दर्द और दुख सब कुछ भूल जाती थी और उसके दिल में गर्माहट और गर्माहट दोनों भर जाती थी। उसके बच्चे उसे हमेशा उस दर्द से बाहर निकाल लेते थे जिस दर्द में वह कभी कभी डूब जाती थी। कहर ने मुस्कुरा कर सोचा, उसके पास 3 अनमोल ट्रॉफे थे और उसके सब कुछ। धीरे धीरे रात हो चुकी थी। आसमान ने सूरज को निगल लिया था और चांद ने अपनी लालिमा चारों तरफ बिखेर दी थी।
ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी और मौसम भी सुहाना था। एल्विश अपने कमरे में बैठा था और लैपटॉप पर उसके उंगलियां तेजी से चल रही थी। इस वक्त एल्विश शर्टलेस था। इस वक्त उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं थे, लेकिन एल्विश का ध्यान बार बार लैपटॉप से हटकर कर कहीं और जा रहा था। एल्विश को अपनी बर्बादी की रात याद आ रही थी। जैसे जैसे रात गहरी हो रही थी उसके सामने वह सब कुछ फ्लैशबैक की तरह याद आ रहा था। एल्विश ने गुस्से से अपना लैपटॉप बंद कर दिया और फिर खंगा हो गया और रूम में मौजूद मिनी बार की तरफ गया और उस होटल की सबसे पुरानी वाइन को उठा लिया और फिर वापस कॉफी टेबल पर आकर बैठ गया। एल्विश ने वाइन ग्लास में डाली और फिर एक झटके में उसे पी गया। एल्विश दोबारा हॉस्पिटल नहीं गया था अपनी दादी से मिलने, क्योंकि वहां जाने का उसका कोई मूड भी नहीं था, क्योंकि वहां कुछ ऐसे चेहरे थे जिनकी शक्ल वो कभी नहीं देखना चाहता था, लेकिन आज उन शक्लों से उसका सामना हो गया था। उसके कुछ ऐसे जख्म हरे हो गए थे जो कभी नहीं भर सकते थे। वहीं कहर, समीर और ईशान अहान विहान को ट्रेवल करते हुए बहुत वक्त हो गया था और वह सभी थक गए थे और ड्राइवर भी थक गया था, इसलिए वह लोग एक होटल फाइंड कर रहे थे रेस्ट करने के लिए। कहर के तीनों बच्चे बैठे थक गए थे। विहान ने पूछा, मम्मा हम कब पहुंचेंगे? कहर ने विहान को अपनी गोद में बैठा लिया और फिर उसके गाल पर किस करते हुए बोली, थोड़ी देर में पहुंच जाएंगे। ईशान और अहान तो दोनों अपने आईपैड में बिजी थे और न जाने क्या कर रहे थे। कहर उन दोनों कब से नोटिस कर रही थी। कहर ने ईशान और आहान का आईपैड उनके हाथ से लेते हुए साइड में रख दिया और घूरते हुए बोली, तुम दोनों इतना कहाँ बिजी हो, कहाँ हो, कहाँ कहाँ ना, आईपैड इतना यूज मत किया करो। ईशान और आहान दांत दिखाने लगे। कहर ने उन दोनों का कान पकड़कर खींचा और बोली, अब तुम दोनों अपनी मम्मा से चलाकी करोगे। ईशान और आहान ने दर्द में कहा, मम्मा हमने कोई चलाकी नहीं की। कहर ने आंखें छोटी करके कहा, और अब पूरे रास्ते तुम दोनों अपना आईपैड नहीं चलाओगे। ईशान और आहान में मासूमियत से अपनी बड़ी बड़ी आंखों से कर की तरफ देखा। कहर ने कहा, तुम दोनों का ये नाटक नहीं चलेगा, ऐसे टुकुर टुकुर देखना बंद करो मुझे। ईशान और आहान ने अपने सिर नीचे कर लिया और बोले, मम्मा दर्द हो रहा है, कान छोड़िए ना। कहर ने आखिरकार ईशान और आहान का कान छोड़ दिया। दोनों के कान लाल हो गए थे। दोनों को ऐसे देखकर विहान के चेहरे पर स्माइल थी। अच्छा हुआ मैंने पहले ही अपना आईपैड रख दिया, वरना मुझे भी मम्मा से डांट पड़ती। तभी विहान ने कहर के गले में अपनी बहन डालते हुए कहर के गाल पर किस किया और बोला, लव you mamma.
मैं इन दोनों को बहुत समझाता हूँ कि तुम इतना आईपैड मत चलाओ, लेकिन ये दोनों मेरी बिल्कुल भी नहीं सुनते हैं। कहते हैं कि मैं छोटा हूँ इसलिए मुझे ज्यादा नहीं बोलना चाहिए। विहान की बात सुनकर ईशान और अहान दोनों घूर कर उसे देखने लगे, क्योंकि विहान उन दोनों को फंसा रहा था। ये कितना कमीना है, ईशान और अहान ने मन ही मन सोचा। विहान ने तिरछी नजर से ईशान और आहान की तरफ देखा और तिरछा मुस्कुराने लगा। कुछ देर में कर एक होटल लाकर रुकी और उसमें से कहर और उसके तीनों बच्चे बाहर आए। कहर ने विहान को गोद में उठा रखा था और ईशान और अहान दोनों को समीर ने उठा रखा था। वह लोग वहां पर कुछ वक्त के लिए रेस्ट करने वाले थे और उसके बाद वह अपना सफर दोबारा शुरू करते, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी काफी लंबा सफर कर लिया था और उन लोगों को भूख भी लगी थी। समीर ने कर की तरफ देखा और पूछा, are you okay? तो आगे क्या होने वाला है, आपका क्या कहना है, कमेंट करके जरूर शेयर करें। अभी कहानी जारी रहेगी। So don't forget to share your review and
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।